जो एक्साम जो इंसान कभी SSB देने ना गया हो, उसको उसकी फीलिंग नहीं पता होगी बच्छो लेकिन जिसने कि पल जी है न वो उसको चांता है, हम क्यों निराश हुए, हमें क्या फरक पड़ना था, कोई फरक नहीं पड़ना था, लेकिन हम क्यों परिशान हुए और भई मां अगर ऐसी बात बोल दे, तो चाहे तलवार रख दो गर्दन पर फिर तो उसकी भी परवार नहीं है तो मैं गों बताता हूं कि मैंने जब NDA पास किया, तो मेरा जो फर्स्ट NDA कौलिफाई हुआ था, जो जिसका SSB 22 SSB Board भौपाल पड़ा था, तो मैंने जो फर्स्ट NDA कौलिफाई किया था, एपरेल वाला किया था, और 18 अपरेल को ठीक, तो मैं इसकी कसम खा कहता हूं, मेर लिए दुनिया में इससे वड़े कुछ नहीं है, यही मेरी पूजा है, यही मेरी कर्म है, जो भी वर्ड बोलूगा, एक-एक यह मान लेना, कि बिलकुल वो जो मेरे साथ हुआ था, और कैसे करके first time की बात बताता हूं, आप लोग को सुनिएगा धियान से, इसी लिए demotivate ब बात बताता हूं आप लोग को, first return से पहले भी, जो बच्चे कहते हैं, सर हम निराश हो रहे हैं, निराश होने के जुरत नहीं है, मैं आपको बताता हूं, जब मैंने first NDA दिया था, मेरे को आज भी याद है, कि मेरा अगस्त का चांस था, लेकिन मैं अगस्त का चांस क्यों तो मेरा admit card नहीं आया, मेरा admit card नहीं आया, मेरी तयारी ठीक ठाक थी, मतलब बहुत अच्छी भी नहीं थी, बहुत खराब भी नहीं थी, मेरा admit card नहीं आया, मैं खूब रोया, क्योंकि ये बात तो तै थी, कि मुझे NDA से आप सभी को पता है, कि मैंने अगर जिंदगी में क इस चीज को एक्जाम को जिया है ना मैंने बहुत एक्जाम निकाले उसके बाद लेकिन मेरा जो जीना था बलकुल सिर्फ और सिर्फ NDA के लिए था क्योंकि मैंने इस पे कसा हाथ रग दिया तो मेरे लिए सब कुछ यही है जो भी वर्ड निकलेंगे उस अच्छा ही है NDA को मैंने इपनी जिन्दगी में जीया था फील किया था जैसे कुछ बचे एरफोर्स को जीते हैं कुछ NDA को जीते हैं NDA में लिए जॉब नहीं थी फीलिंग थी ठीक है तो मेरा अगस्त का टेम्ट था सब के एड्मिट कार्ड आ गए मेरा एड्मिट कार्ड नहीं आया था हम खुद फॉर्म फिल किया करते थे तो मेरा यूपेसी का एड्मिट कार्ड जो था वो रिजेक्ट हो गया था और मैं उस समय इतना बैठ के रहा है मेरे रेलवे स्टेशन पर बैठा था और मैं रो रहा था और मेरे मामा जी मुझे सपोर्ट कर रहे थे मतलब होता ही है मामा थे मेरे साथ में तो नहीं कहा नहीं रो मत अब रो ना तो आएगा ही सीधी सी बात है दिल दर्द हो इसलिए हम आज भी वैसे ही हैं हमारे बच्चो का पेपर खराब होता है तो हम तब भी उसको फील करते हैं क्योंकि हम रहे हैं जिस इंसान ने कभी एक्जाम ना दिय हूँ जिस इंसान ने उसको एक्जाम को ना दिया हो जिस इंसान ने उसको पास ना किया हो जो इंसान कभी एसेसबी देने ना गया हो उसको उसकी फीलिंग नहीं पता होगी बच्चो लेकिन जिसने कि पल जिया है वो उसको जानता है हम क्यों निराश हुए हमें क्या फरक मेरे उसी बैग में मेरी माता जी ने एक एडमिट कार्ड और भी डाला था, मतलब मेरा एक चीज़ का और भी एडमिट कार्ड आया था, that was of Indian Merchant Nevy, मतलब मर्चेंड नेवी, तो मर्चेंड नेवी का उसमें था, मेरी माता जी का फॉन आया, कि बिटा, तेरे मामा ने बता दिय था, कि जो एकजाम है, इसका ये, मतलब एडमिट कार्ड, सबको घर में पता ही था, कि एडमिट कार्ड हो गया, तो मेरी मा मेरे हमेशा साथ में रहती थी, मतलब घरवाले कभी उस समय, लेकि आज भले कोई भी साथ हो, लेकिन मैं सच बोलूँगा कि उस स्टार्टिंग मे घरवाले थोड़ा सपोर्ट में नहीं थे, पढ़ने के लिए सपोर्ट में थे, लेकिन कमेंट थोड़ा बहुत चलता रहता था, कब निकलेगा एक्जाम, बस ऐसी करता रहेगा, क्या, एक्जाम नहीं नहीं कल रहा तुस्से, मतलब ये वाली बात, और मा जो थी भाई, मा में को पसंद नहीं है, देखे, जिन्दकी में काम कोई भी कर दीजिये, सब अच्छे होते हैं, लेकिन दिल के करीब भी तो कुछ चीज़े होती है, तो National Defense Academy घडग वासला जो है, वो यहां, यहां होगा था, तो मैं उसमें रो रहा था, और मातर जी बार बार समझा रहे थी कि बेटा, नहीं, तु चला जा, तु चल ठीक, क्योंकि मुझे पता था कि मैं मर्चेंट निवी का एक्जाम निकाल दूँगा, देखे, मैं कैल्कुलेशन जब छोटा हूना तब सी करता आया हूँ, मेरा दिमाग हमेशा सी ऐसा चलता आया हूँ, कि पहले जी देख लेता ह आगे क्या होने वाला है, तो मेरे को पता था कि मैंने मर्चेंट निवी का पेपर अगर निकाल दिया, तो मुझे भेजेंगे जरूर, जबर जस्ती, क्योंकि आपको पता है कि घर में सबसे पहले क्या चाहते है, घरवाले सरकारी नौकरी लग जाए, that's all, और अपना ऐसा अपने को, फीलिंग ही कुछ और थी, खड़क वासला, एंडी की वो ट्रेन सपनों में दौड़ती थी, तो मैं सोच लिया था कि तू अगर पेपर देने चला गया, तिरे साथ हदसा होने वाला है, फिर मा ने बोला कि नहीं देख, तुझे मेरी कसम है, और तू पेपर देन नहीं है, तो मैं पेपर, मैं एडविंट कार्ड उठाया, और मैं मामा जी को साथ लेके चला गया, ठीक है, मैं गया वाँ पर पेपर देने, और देखी भाई, एटिट्यूड हमारे अंदर उस समय फुल था, ठीक है, घ्यान धिरे-धिरे जब आता है, तब इंसान का एटि को फील कर लेते थे, कि वी आर नैशनल डिफेंस अकेडमी ऑफिसर, मर्चन नहीं का एग्जाम देने जा रहे हैं, हाला कि देखे, फॉज, सारे एग्जाम एक चीज है, लेकिन उस समय माइंड में कहीं ना कहीं था, तो मैं एग्जाम देने गया, और वहां पे मैडम जो थ अर मैंने एक परसेंट नहीं देखा, मैंने फंटांफट करना स्टाट कर दी है, और वो अफ्लाइन पेपर, इस विल कर दी, मैंने मुस्खिस से कितना डा प्री कर दिया होगा, उसमें कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं था, मैं से रिल लिटरली Samla लिए, मैंने भी वो मैडम मेरे पास आई और आके कहती है क्या हुआ पढ़ा लिखा नहीं है क्या मैंने देखा नहीं मैं फिर चुप चा बढ़िया हूँ तो मैम कहने लगी क्या हुआ तुमने पढ़ा लिखा नहीं है क्यों निराश क्यों हूँ अब मैंने क्या अपने दर्द दिल का हाल सुन मैंने का मैम छोड़ी है कि ना कुछ है दिक्कत है बूला रहे खुछ होना चीजिए तुम्हारा तब अच्छा हो रहा है मैं तो वैसी देख रही ती सोच रही थी कि तुम नालायक हो या निकम में हो मैंने का मैं मैं एंडी एस्पिरेंट हूँ तब उन्होंने मुझे छोड़ा और वो बार-बार मेरे पास आती थी मुझे समझाती थी ठीए और फिर मैं वहां से निकला मैंने पेपर दिया मैं ने फटा-फट पेपर दिया और मैं होहां से निकला और जबर्जस ठंगामा क्योंकि सारी फैमली कहती थी कि भेजो सरकारी नौकरी जबकि वो सरकारी कहा है लेकिन फिर भी मतलब ये था कि जॉब लग गई है मर्चेंट नेवी में लड़के का सेलेक्शन हो गया है और मैं अपनी माता जी के चहरे की तरफ मैंने का आप बताओ क्या करूँ मैं और माता जी मेरी मेरे तरफ तो इस सरी के से चल रहा था फिर मैं खूब लड़ा माने मेरा सपोर्ट किया और मैं उससे बच गया मैंने नहीं दिया देखो गई सीदी सी बात थी मैंने उसको छोड़ा और मैं वहां से निकल गया कि मैंने का मैं नहीं करूँगा बिल्कुल भी चाहे कुछ भी हो जाए क्योंकि मेरे को सिर्फ एक चीज़ से प्यार है तो मैंने उसको छोड़ दिया था फिर क्या हुआ उसके बाद अगस का टेम्ट मेरा खतम हो गया था मैं लगया दिनराथ तैयारी में और अच्छे से प्रिपेर करने में तो मेरा अप्रेल का टेम्ट आया अप्रेल का टेम्ट 18 अप्रेल को ही था मेरी तैयारी ठीक थी लेकिन मैं over confident था मेरा maths की तैयारी बहुत अच्छी नहीं थी लिगने मेरा जो second section था ये बहुत मजबूस था पहले से ही क्योंकि science ठीक थी मेरी English में मेरे को कभी समस्या नहीं होती थी और GK में मैं learn करने में भी ठीक ठाक था बट मेरा maths को मेरे को बहुत दिक्कत थी भाई maths को आप believe नहीं करोगे R.S. Agrawal नाम की किताब आती है India की मैं उस आरगरवाल का मेरे को एक एक कुश्चन भी याद में तब आप कह सकते हैं मैं कि मैंस में रटने वाला student था बाद पहला chapter टिग्नोमेटरी का आज भी मेरे को याद है फिर उसी टिग्नोमेटरी में एक वो आता है angle of elevation और depression वाला आता है क्या है उसका नाम कुछ इसी तरीके से है तो angle elevation, depression का question मतलब यह रहता है फिर integration, differentiation तो मेरे को इतना vomiting अएकदम से तो मेरे mass बहुत कमजोड था ठीक है, मैं बहुत कोशिस करता था करने की बस मेरे को एक ही धढ़कन दिल की रहती थी कि अगर भार हुआ तो बेटा NDA के उसकी वज़े से भार होगा mass की वज़े से, otherwise तो भार होने का मतलब नहीं था वस मेरे को चाहिए था कि NDA में pass हो जाओं वस, merit तो मैं इधर से उठा लूँगा मेरे को इतना confidence रहता था जीकी के paper में, कि merit मैं उठा के ले जाओंगा यहां से अपने आप, लेकिन मेरा pass pass हो जाए, mass में मेरे को इतनी सरदर्दी थी बहुत ज़्यादा और वही हादसा हुआ, 18 अपरेल को NDA का exam मेरा धेरदूर में ही center था, और मैं paper देने गया paper देने जैसे बैठा, सबसे important में जो आपको बताना चाहरा हूँ जो मैंने गलती की है, मैंने इसकी किसम खाई है, यह मेरे लिए सब कुछ है, मैं आपको एक एक बात वो बता रहा हूँ, जो हुआ, और यही गलती, मैं अपने student को वही बताता हूँ, जो मेरे साथ हुआ, वही नहीं चाहता, मेरे student वो repeat करें, ध्यान से सुनना, अगर आप first time देने जा रहे हो, तो ध्यान से सुनिएगा, 120 question में से, मैंने starting से शुरू कर दिया, क्योंकि experience नहीं था, मेरा first attempt था वो, first, मैं starting के 10 question में उलस्ता हुआ रह गया, 10, 11, 12, 13, 15, 14 पे पहुँचा, मैंने फूरा paper पढ़ा ही नहीं, मैं लगभग मुस्किल से 35-40 question पे पहुचा, और उनमें से मेरे को जितने हो पाए, 40 या 45 पे मुस्किल से पहुचा होँगा मैं, और उसके बाद bell बज गई, पांच मिनिट वाले से पहले बज़ती है, उस बैल के बज़ते ही मुझे पता चला, इतना टाइम बचा हुआ है, और मेरे इतना sweat होना start हो गया, मेरे को लगा सब बरबाद हो गया, इतनी अच्छी तयारी होके भी अब क्या होगा, और मेरे को ड़र लग रहा था मैस का, मैंने काई कवार हो गया, बिल्कुल, बट मैंने एक उस समय, देखे, इसी को कहते हैं, कि आप किस टाइम पर कैसा decision लेते हैं, मैंने तुरंत decision लिया, कि पेपर को जल्दी फटा-फट पलट, तब मेरे last minute में दिमाग माया, कि इसमें आसान question भी तो हो सकते हैं, मैंने फटा-फट पलटा, और वास्तों में आगे ऐसे question थे, बच्चो, कि देखते ही मैंने, जो रटने वाले भी question, मतलब रटने वाले, तो मैं मैंस में अच्छा नहीं था, तो इसलिए मेरे साब से थे, जिनके value putting, टिग्नोमेटरी questions, value putting, 90 रख दिया, फटा-फट जैसे वे question आता है, 10, 30, caught, I'm sorry, opposite मतलब, जो समाझ हो न, feelings मेरी cut जाता है, फिर इधर से cut ता, इधर से cut ता, इधर से cut ता, इधर से cut ता, सीधा answer देखते ही, 10, 40 वाई बीच में, 10, 40 वाई, 10, 40 वाई, value 1, ऐसे questions, मेरा मन खुश हो गया, लेकिन उस समय पर अपने आपको बना गए, इतना, इसी कहता है, प्रेशर हेंडलिंग सिच्वेशन, फॉज के बहुत सारे महीने होते हैं, पेपर आपको बहुत कुछ सिखा रहा होता है, चलानी तो आपको गोली आहीं है, लेकिन ये कुछ चीजे प्रेशर हेंडलिंग होती है, तो मैंने फटा-फट जल्दी से, ऐसे-इसे questions, value putting के, लिए, और उनसे भी easy question आगे की तरफ दिये हुए थे, मैं एक बास समझ चुका था उसी time, कि अगर एक बच्चा पूरा पेपर भी एक बार पढ़ जाए, ऐसा हो नहीं सकता, कि वो 40 question, 40 से 45 question ना करे, लेकिन चाला की वो क्या छिपा के रखते हैं, कि 4 question यहाँ easy, 2 question यहाँ easy 2 question यहाँ easy, 4 question यहाँ easy, last में, और बच्चा last तक पहुंचता ही नहीं है, नहीं तो 40-45 question तो वो easily निकाल सकता है, आराम से निकाल सकता है, किसी ना R.S. अगरवाल भी कियो, भाई साब हमने कभी R.S. अगरवाल के अलावा कुछ नहीं उठा के देखा, पहले attempt की बाद बता लेकिन बच्चों मैं लगभग मुस्किल से, और मेरे जो मुझे मैंने देखा बाद में आके, मेरे जो सही ठीक ठाक कोशन उस समय हुए थे, वो 35, मतलब 30, 30 से उपर, 40 के बीच में मतलब इतने ही थे, देखो, literally सही है, और उस समय पर इतने ही काफी होते थे, मतलब होने तो अब बिलीव नहीं करोगे, मैंने सोचला है, भाई, गया तेरा तो सपना गया, मैं बहार आया, मेरे हाथों पर पसीना, मैं कहां पर आहूं, मुझे कुछ समझाने वाला नहीं है, मेरा एक दोस्त, कानपूर्गा, विश्वेंदर कटारिया, he is right now major in Indian Armed Forces, ठीक है, तो वो बह ऐसा हो गया, उसने का सुन, टेंशन मतले, उसको भी पता था कि मेरा सेकिंड सेक्शन बहुत अच्छा है, उसने का कितना हुआ है, मैंने का सम्धिंग यार, तीस, अठाइस, ऐससे कुछ कुछ कुश्चन होगे, उसने का चल, जो हो गया, उसे छोड़ जो होगा, देखा ज और मैंने सोचा, अब जो होगा, देखा जाएगा, पेपर जैसा गया, निकलेगा, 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 पर इस पेपर की बेंड बचा के रहा हूँ, अब, I will see this paper, anyhow, मैंने पूरी ताकत लगा देनी है, पेपर न निकले, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने का अब तो गुस् साइन्स पे, इसलिए कहते हैं, जो आपके सब्जेक्ट अच्छे हो, जो इजी है, सब पकड़ लो फटा, मैंने कहीं ये ना छूट जाए, डेर सो कुश्चन है, मैं साइन्स पे गया, साइन्स में फटा-फट, मैंने कुश्चन से उठाए वहां से, और उसके बाद फिर मै गया सीधा जोग्राफी पे, क्योंकि मेरी जोग्राफी अच्छी थी, अगर जी इसकी बात करूँ, मेरे को सारा उस समय आता था, अभी तो मेरे को लगभग कुछी चीज़ याद है, एक कुश्चन मेरे को आज भी याद है, दो कुश्चन मताता हूं आपको, एक पूछा कि इधर लेफ्ट से, इधर ऐसे, मतलब वेस्ट से इस्ट पे, जो यह होती न, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कैसे पास होती है, कौन-कौन से स्टेट से पास होती है, तो मेरे को आज भी याद है, हम अपने फॉर्मले खुद बनाया करते थे, कैसे, देखो, अब मैं तुम्हें शॉर्ट ट्रिक नहीं बताऊंगा, देखो, लेकिन मेरी शॉर्ट ट्रिक आभी भी दिल से पढ़ाई करी थी, यार, क्या हुआ हम नहीं गए, कोई बात नहीं, लेकिन यादोक के साथ आज भी जीते हैं, और जिंदगी में कभी भी काम करो ना, मन से करन हार भी होगी ना, तो हार भी सर्मा जाएगी आपके उस पर, हमने बहुत, मतलब कोई समझाने वाला नहीं होता था, खुद अपने आप NCRT से अपने आप बनाते थे ट्रिक्स वगएरा, तो मैंने दो सेकिंड में ऐसे ऐसे कोई बहुत उड़ाए भई, आप देखो, यही ह है ना, बताओ, स्टेट्स की यही है क्या, G for गुजरात, R for राजिस्तान, M for क्या आएगा, मध्यपर्देश, यहाँ पर कुछ, एक सेकिंड, C, C आएगा यह, हाँ, K ने, चतिसगड, जारखन, बंगाल, त्रिपुरा, और यह, मिजोरम या मनिपूर का, अब देखो, यह तरह नहीं पता, यार, बस यह याद है उस समय की शौट्री, बताओ, सही है, सही चल रही है, नहीं चल रही है, सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है, यही था, अब देखो, मुझे नहीं पता, तुम्हारी शौट्री क्या है, मेरी शौट्री कुछ इस तरीके से थी, मैं रिवील कर देता हूँ, हमने क्या बनाए था, ऐसी मेरे पास बहुत शारी शौट्रीक्स थी, अभी भी कुछ याद है, कुछ नहीं है, देखो, इस तरीके से मैंने बनाई थी, उस समय पर, ठीक है, क्योंकि हम केवल रिटर्न के लिए नहीं पढ़ते थे, हम पढ़ते थे, SSB के लिए, SSB में जब हम बोलेंगे, तो किस तरीके से बोलेंगे, उनके टॉपिक कैसा हैंग इंडिया-चाइना रिलेशन्स, घ्यक है, ग्वादर पोर्ट, ये सब इस तरीके से, तो मैंने जो स्वाटरिक बनाई थे, वोगा बनाई थी, गड़वाल राइफल में कार्टूस जले, बंगाल तक मरे, ये कुछ इस तरीके से था, गड़वाल राइफल में कार्टूस ज पढ़ दिया जी इसका पढ़ दिया और मैं जब आया ना और मैंने आके चेक किये तो मेरे लगभग लगभग 85-90 के आसपास मेरे जो थे वो सही थे ठीक है और मेरे को लगा अब सायद हो सकता है अगर मेरे निकल जाएगा और धड़कन ये बरकरार थी फिर उसका रिजल्ट आया और जब रिजल्ट आया तो हमारे टाइम पे ना बेटा मुबाइल फॉन्स नहीं होते थे हमारे टाइम पे कैफे होते थे और ना निकला ना तो फट जाएगा दिल तो मैंने गया और मेरे को आज भी याद है तो उन्होंने चस्मेवाले भाइया थे तो उन्होंने बोला कि जैसे वो check कर रहे थे तो उनका मैं expression देख रहा था मैंने का भई काश और सब को मैंने याद कर लिया देवी, देवता, ये भगवान मैंने का जो भी मैंने अपराद किया हूँ बुरे समय में आदमी सब कुछ याद करता है तो मैंने सब कुछ याद कर लिया भगवान प्लीज ऐसा नहों बस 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 इस बार निकल जाए और आज के बाद मैं और मैं कभी किसी मतलब मैंने सब कुछ पॉजिरिविटिविटी जो भी आदमी डूण सकता मैं सब कुछ अच्छा करूँगा भगवान तो ये सब चल रहा था उस समय पर और मैं सब कुछ याद कर रहा था तो जैसी उन्होंने बोला कि हाँ एक बर उन्होंने मुझे डर दिया बोला इसमें तो कहीं दीखें नहीं मैंने का यार है समद बोला और ये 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 मैंने का ये ये विश्वास से दिन रात महनत लगा के जब आप निकालते हैं, कुछ भी काम मतलब, जो मन से किया हो, बहुत मजा आता है, इतना सुकून, मैं आस्वान की तरफ देख रहा हूँ उसमें, मुझे इतना अच्छा लग रहा है, और ऐसा लग रहा है कि I am just over the moon, मतलब वो feeling मैं बता नहीं सकता, भलाई, बात में क्या होगा, डिजन मैंटर, लेकिन वो feeling मेरे लिए बहुत best feeling थी, और क्यों था, क्योंकि मेरा mass करा होने के बाजूती मैंने निकाल लिया था, और मैं इतना खुछ था, फिर मैंने फटा-फट सबसे पहले, मेरे पास एक phone होता था उस समय पर, आजकल आपक मेरे को आज भी आदे, मेरे को बड़ी रोना आता है, मैंने का माताजी आपका बेटा लेटिनेंट बन गया है, लेकिन ये कमवक्त पता नहीं था कि अभी जर्णी आधी हुई है, लेकिन खुशी होती है ना अंदर से एक दम से, मैंने का माताजी आपका बेटा में और उसके बाद बस कुछ दिख कोई पर तो आपका बेटा लेटनेंट है ही मैंने का बोल देना सब को जिन्होंने भी गालियां ताने कर से थे मैंने का आ रहा है अपको लेटनेंट तो मैं इतना जादा इमोशनल हो गया था उस समय पर तो फिर माता जी भी बहुत खुश ह फिर उसके बाद मेरा 22 SSB Board First मेरा भोपाल का था उसकी भी एक अलग यादे हैं ठीक है तो अभी आपका काफी समय मैंने ये बात इसलिए समझाए आपको क्योंकि हम